हेलो एवरियोन, वेलकम बैक टू मैई चैनल शिक्षक नियोजन केम्प लगा कर होगी अभ्यार्थियों के कॉंसलिंग कल भी इस टॉपिक पे मैं वीडियो अपलोड की थी छठे चरण के ताहद होने वाले शिक्षक नियोजन प्रगिरिया में डाउट है कुछ कल के वीडियो पे बहुत सारे लोगों का डाउट आया उसको भी लोगी उसके बारे में भी इस वीडियो में बताऊंगी नेरा करें के प्रगिरिया शुरू करती गई जल्द ही फाइनल मेधा सुझी तयार कर ली जाएगी प्रात्मिक सिक्षा के निदेशक डॉक्टर रंजीत सी ने अभ्यार्थियों के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि वे किसी तरह की अफवास से बचे वे यूट्यूब जैनल पर अभ्यार्थियों की संकाओं का समधान करते हुए सवालों का जवाब दे रहे तो उन्होंने कहा कि पहली वार कैम्प लगा कर सर्टिफिकेट की जाच की जाएगी और जैसे इस वार जो होगा वो पहली वार ऐसा होगा कि कैम्प लगा कर सर्टिफिकेट की जाच की जाएगी वैसे कैम्प जो लगाया जाता है तो कैम्प में पहले भी लगाया गया था तो जाच होती है लेकिन उसी दिन बस मिलान होता है जो आपके पास वो है सर्टिफिकेट वगरा है उससे मिलान होता है और एक सीडी होती है उस सीडी में देखा जाता है कि आपका जो टेटी का प्र तो अभ्यार्थी काफी परिशान हो गए कि मैं मैंसे में तो हम लोगा होगा ही नहीं कैसे पता चरेगा कि मेरा कहा होगा कहा नहीं होगा तो इस तरह का बहुत सारा कुश्चन आया तो उस सारे कुश्चन का जब आप मैं इस वीडियो में ही देती हूं आप लोगों को पहले पूरे वीडियो को देख लेती हूं उन्होंने कहा कि पहली बार केम लगा कर सर्टीफियेट के जांच की जाएगी साथ ही कौंसलिंग परकिरियाबी होगी एक ही आफ्यारती के अब एक संबावे समय बताती हूं जैसे कौंसलिंग के बारे में एथा कि सर्टीफिकेट वहाँ पर ले लिया जाता है लेकिन फाइनल मतलब उतने ही लोगों को जीते ही चैनित लोग होते हैं सर्टीफिकेट सबका लिया जाएका उस समय जितने भी लोग कांसलिंग करवाएंगे लिया जाएका बट चैनित जो लोग होते हैं उनका सर्टीफिकेट रख लिया जाता है जैसे मान ली जीए कि 5 जेनल का सीट है तो टोटल सीट यहां पर नौ सो हो रहा है तो नौ करटेगरी वाइज रख लेंगे ठीक है नौ लोगों का जो चैनित हैं जिनको हंडेट परसेंट नियोजन पत्र मिल जाएगा तो उनका सर्टीफिकेट जो है वापस नहीं किया जाएगा इन लोगों को नियोजन पत्र मि सहुंत है नहीं तो इसे में बहुत फैदा हो आप लोगों कहीं इसमें फायदा है इसमें भी पहट अधिक छहते निकर्वास तो इसको मिलिए पकितनी मेरी मेरी के लगाइंगे इनका तो हो गया नहीं हो जाइड तो फिर आप वहाँ भी करवाश रखते हो मतलब एक तो हम लोगों को पता होता है अपनी मेरीमिरेंट नियुक्त मेरा कTनी नंबर नगीन कारें मतलब मतलब कैंप तो तो वो लग अए हुई है तो जे एक आइडिया मिल जाता है और लोगैननर्ली अपने च्वाइस के हिसाब से ही जाते हैं अपने आसपास के ब्लॉग में या अपने ब्लॉग में जहां से घर नज़ दीखो तो उसी तरह के स्कूल का चूज करते हैं और बाकी लोगों का जो सर्टिफिकेट होता है वो वापस कर दिया जाता है और एक ही दिन काउंसलिंग नहीं होती है एक ही दिन सुचोगे कि पूरे बिहार में काउंसलिंग हो जाए ऐसी बात नहीं है अब जैसे जिनका हो गया उतने लोगों का हो गया मालो मुझपरपुर में आज लगा था मुझपरपुर में शारे लोग का हो गया और अगर फिर दूसरा जिला में आप चाह सकते हो अगर आपका मुझा फरपुर में नहीं हुआ आपके मार्क्स कम है या कुछ और ऐसा नहीं है कि मुझा फरपुर में भी फिर दुबारा नहीं लगेगा मुझा फरपुर में भी लगेगा लगते रहता है कैम्प नियोजन पत्र लेकिन वो नहीं करते हैं, वहां नौकरी करना नहीं चाहते हैं, नियोजन पतर नहीं लेते हैं, माल लिजे कोई थोरा सा यह है, दिक्कत यहाँ पे थोरी सी होगी, लेकिन ज्यादा पाइदा ही है, दिक्कत यह होगी, कि बहुत वारा सा होता है, कि मैं बता दू एक उधारन स और आई ब्लॉक में पहले हो गया और जो जहां पहले होते रहता है सोभा भी खेलों को भरोशा नहीं रहता है कि मेरा होगा की नहीं जहां पहले होता है वहां लोग दौरते हैं तो सारे लोग और आई में जोईन कर लिये और उस समय भी यही चीज़ था certificate चपत कर लिया घया certificate ले लिया गया मतलब तो फिर दूसरे block यॉचन हुआ तो उनका नहीं उपया दूसरे block में उचन और seat नहीं ही अभी है और जो एक्दम कम कम marks बाले थे उनका जो पे-sense कया मतलब सारे high marks बाले थे वा तो चले गए उस block में जहां पे पहले हो और जतने भी कम मार्क्स वाले लोग थे, और बचे, तो फिर किसी और जगा गए', उन लोगों को पाइदा ही ओगया, ए अपने घर के आसपास Ä। अपने ज्वाहिं होगिए, मतलब नसिदीदेग में हो गया, और इन लोगों को थोड़ा सा जिनका हाल मार्क्स था, उनका थोड़ा दूई भी हो गया, जहां पर पहले होता है, तो कोई भी रिस्क उठाना नहीं चाहता है, कोई नहीं चाहता कि हम रिस्क ले, जहां हो रहा है, वहां लोग जोईन कर लेता है, नौकरी वाली बात रहती है होना भी यही चाहिए, किसी के साथ भी यही होता है तो जी हुआ था, तो इस तरह से होता है तो मेरे हिसाब से आप लोगों का डाउट क्लियर हो गया होगा क्योंकि कल मैं बोली थी certificate ले लिया जाता है तो बहुत सारी comment मेरे पास आए कि certificate ले लिया जाएगा तो फिर हम लोगों का तो होगा ही नहीं ऐसे में जहाँ एक ही seat है, वहाँ counseling कर वालूँगा फिर नहीं होगा यालूँगी मतलब बहुत सारी comment मेरे पास आए तो मैं परिशान हो गई थी यह सोच के कि मैं उसी वीडियो में क्यों नहीं बोली कभी-कभी होता है, अचानक से वह बाते ध्यान में नहीं रहती है तो मेरे ध्यान में वह बाते नहीं थी कि वह बताना चाहिए comment आप लोगों काने लगता है तो कुछ question खुद बखुद बनते हैं मन में कि हाँ बताना चाहिए था तो फिर मैं सोची हूँ कि इस वीडियो में बता देती हूँ आप लोगों को तो चलिए और भी अगर कोई टाउट हो तो आप पोछ सकते हैं मेरे से comment में और हाँ एक और question था TET के certificate के बारे में मतलब पिछले बार जो नियोजन हुआ था तो उसमें TET का certificate ही बस लिया गया था तो शही बात है आप लोगों का कहना 100% सही है कि इस बार तो जो वो है DG Locker वाला है तो इस बार साइद सारा certificate लिया जाएगा क्योंकि मैं देखी थी वीडियो सरका जो प्रात्मिक शिक्षा निते सके तो उनका कहना था कि certificate सब ले लिया जाएगा तो इस बार एचीज होने वाली है तो पिछला बार वही लिया गया था सिर्फ DET क्योंकि DET का certificate जो था DG Locker वाला जंजट नहीं था उस समय सिर्फ DET का भी आता था तो DG Locker पे नहीं आता था घर पे ही आता था तो लोगों के पास Original एक ही हुआ करता था अगर ले लिया जाता था बस ले लिया जाता था चलिए उमीद है आप लोगों का डॉट क्लियर हो गया होगा तो मिलते हुआ फिर आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ जो भी लोग चैनल पे नए है याँ पहली बार मेरे वीडियो को देख रहा है चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन को जरूर दबाले पाके जब भी मेरा नया वीडियो है नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले